नव ग्रहु में देवग्रु ब्रशपती को मंत्रणा का कारग्रह माना गया है। पांस तत्तु में से आकास तत्तु का अधिपती देवग्रु ब्रशपती के बास होने की वज़े से इस ग्रह का प्रभाव बहुत ब्यापक और विराठ होता है। देवग्रु ब्रश्पति के कुंडली में कमजोर इस्तिति में विराजबान होने से ब्यक्ति के संस्कार भी कमजोर हो जाते हैं। साथी, बिद्या, संतान और धन प्राप्ति में भी ऐसे ब्यक्तियों को बहुत अधिक बाधा का सामना करना पड़ता है। ग्रहों में देवग्रु ब्रश्पति सरवादिक पवित्र और सुब ग्रह माने गए हैं। मात्र कुंडली में इनके सुब होने पर ब्यक्ति पर इस्वर की कृपा बन जाती है। यहां अकेले ग्रह संतान, धन और भिबाह की मामलों को उत्तम कर देते हैं। देवग्रु ब्रश्पति की द्रिष्टी जिस भी भाव पर पढ़ती है या जिस भी ग्रह पर पढ़ती है उस भाव को या उस ग्रह को गंगा जल के समान पवित्र कर देते हैं। हालाकि इसमें देवग्रु ब्रश्पति का मजबूत इस्तिति में होना बहुत आवश्यक ह जिस भी भाव या ग्रह पर देवग्रु ब्रस्पति की दिरिष्टी पड़ती है। उस भाव या उस ग्रह के असुप फलों को मजबूत देवग्रु समाप्त कर देते हैं। अगर किसी जातक की कुंडली में देवग्रु ब्रस्पति कमजोर अवस्ता में होते हैं तो ऐसे जातकों के संचकार बिलकुल खतम हो जाते हैं। ऐसे जातकों को बिद्या और धन्प्राप्ति में भी बाधाओं का सामना करना पड़ता है। साथ ये ऐसे ब्यक्तियों को अपने से बड़ु का सयोग भी नहीं मिल पाता। वहीं अशुब देवग्रु के कारण ब्यक्ति की संतान उत्पति नहीं हो पाती है। अगर हो भी जाती है तो उसके अपने माता-पिता के साथ संबंद अच्छे नहीं रहते। ठीक इसी तरह से अगर अशुब देवग्रु ब्रश्पति का संबंद बिवा भाव यानि सब्तम भाव से बनेई तो जातक का बिवा नहीं हो पाता। अगर हो भी जाता है तो उस जातक के बिवा के बाद अनेक समस्चाओं का सामना उस ब्यक्ति को अपने दामपति जीवन में करना परन्तु ब्रश्पति ग्रह के बुरे असर का निवारण बहुत मुश्किल हो जाता है। बैदिक जोतिस के अनुसार ब्रश्पति ग्रह को एक लापकारी ग्रह माना गया है। देवग्रु ब्रश्पति शिक्षा, संतान, बिवा, भाग्य, धन, आध्यात्मिक्ता और भक् ग्रहम आने गए है। देव गुरु ब्राश्पति की कुंडली में सुब इस्तिती ब्यक्ति को धार्मिक प्रविर्ति का बना देती है। उस जातक के अंदर सात्विक गुणु का विकास करती है। ऐसा ब्यक्ति समाज में मान सम्मान और प्रतिष्टा को प्राप्त करता है। देव गुरु ब्राश्पति की इस्तिती ब्यक्ति के जीवन में यहाँ निर्धारन करती है। कि उसके अपने से बड़े और भुजुर्ग लोगों के साथ किस प्रकार के संबंद रहने वाले हैं। इसका निर्धारन भी देव गुरु ब्राश्पति की इस्तिती ही करती है क्यूंकि देवग्रू ब्रश्पती सम्मानित और भुजुर्ग व्यक्तियों का प्रतिनी दित्तु करते हैं किसी भी जातक की कुंडली में देवग्रू ब्रश्पती की इस्तिती ही यहां भी निर्धारण करती है कि उसके अपने शिक्षकूं के साथ किस प्रकार के संबन्द रहेंगे देवग्रू ब्रश्पती का गोचर लगबख तेरा महने का होता है तो यहां किसी भी राशी पर बहुत लंबी समयवदी तक प्रभावडा होते हैं किसी भी जातक के जीवन में होने वाले मांगली कारी का निर्धारण भी देवग्रू ब्रश्पती की इस्तिती ही करती है इसलिए यहां जातक के जीवन में बहुत महत्वण भूम का निभाते हैं 12 राशियों में से अगनी तप्तु की धनू राशी और जलतप्तु की मीन राशी पर देवगुरु ब्रसपती का अधिपत्य हैं। इसके अलावा चन्रमा की साचित वाली करक राशी में देवगुरु ब्रसपती उच्च अवस्ता में होते हैं। जबकि सनी की स्वामित्तु वाली मकर रासी में देवग्रू ब्रस्पती नीच की अवस्ता में होते हैं। बैदिक जोतिस के अनुसार देवग्रू ब्रस्पती ही किसी भी जातक के जीवन में सुपता प्रदान करते हैं। क्यूंकि यहां जातक के जीवन में उच्छा और उमंग का संचार करते हैं। अब यही धन के कारग्रह देवगुरु ब्रश्पती 13 अप्रेल 2022 को सुबह 11 बच कर 23 मिनट पर सानी की स्वामित्तु वाली कुम्ब राशी से निकल कर अपनी स्वराशी मीन राशी में प्रवेश करने वाले हैं। तो यहां लंबी समय वद्धी तक हर एक राशी को प्रभावित करेंगे। हालाकि देवगुरु ब्रश्पती के इस गोचर का प्रभाव आपकी कुंडली में देवगुरु ब्रश्पती की स्थिति भी निर्भर करेंगी। कि वहाँ आपकी कुंडली में किस प्रकार से बिराज माने क्या देव गुरु ब्राश्पति की आपकी कुंडली में सुबिस्तिति है या असुबिस्तिति है इस पर भी इस गोचर का राश्पल आपके लिए प्रभावी रहेगा इसके लिए आप अपने कुंडली का भी विस् प्रकार का प्रभाव पढ़ने वाला है इसके बारे मां हम आज विस्तार पुर्वक जानेंगे साथी जिन लोगों के लिए इसके अशु प्रभाव देखने को मिलेंगे वह क्या उपाय करकर इस गोचक को सुब बना सकते हैं इसके बारे में भी हम आज की वीडियो मां चर्च आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें तो चलिए शुरुवात करते हैं मेश रासी से मेश रासी के लिए देव गुरूब राश्पति नौम भाव और द्वादस भाव की स्वामी होते हैं इस गोचर काल की अवदी में ब्याय और हानी के बारुवे भाव में देव गुरूब राश्पति गोचर करने वाले हैं यहां पर बैठे हुए देव गुरूब राश्पति की चौथे भाव छटे भाव और आठवे भाव पर द्रिष्टी रहने वाली है इस समयवदी के दौरान आपको स्वास्त के प्रति सचेत रहना है स्वास्त से सम्द्दित मामनु में इस समयवदी में आपका धन अत्यदी खर्च होगा हलाकि देव गुरु ब्रश्पति का यहां गोचल आपके लिए भागी का प्रबल सान लेकर आने वाला है इस सम समयवदी के दौरान आप अपने सुक शिवदाओं के साद्रों पर भी अपना धन खर्च कर सकते हैं वहीं कुझ जातक इस समयवदी के दौरान नई संपति नई कार या नए घर पर अपना धन खर्च कर सकते हैं इस समयवदी के दौरान आपका खर्च कानुनी मामलू पर भ इस गोचर अवधि को शुप करने के लिए ओम गुंग गुरुवे नमा मंत्र का नित्य एक्सवाट बार जाप करें। इस गोचर काल की अवधि में आई और लाप के इकादस भाव में देवगुरु ब्रस्पति गोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए देवगुरु ब्रस्पति आपके पराक्रम के भाव, शिक्षा के भाव और दामपत्ति के भावपत द्रिष्टी रखेंगे। आर्थिक मामलू के लिहाद से यहाँ गोचर आपके लिए बेहत सांदार रहने वाला है। इस समयवदी में आप नए नए श्रोतु से धन प्राप्त करने में सपल रहेंगे। यहाँ गोचर आपके पराक्रम में भी ब्रिद्दी लेकर आने वाला है। जिसका साप साप असर आपके कारी शेत्र पर दिखाए देगा। आप अपने पराक्रम के दम पर किसी भी कारी को बहुत आसानी से कर पाएंगे। वहीं छात्र जात्कूं के लिए यहाँ गोचर एकाग्रिता में भी ब्रिद्दी लेकर आने वाला है। आप अपने किसी भी विशाय पर इस समय अवदी में अच्छी पकड़ बनाने में काम्याब रहेंगे। दम पत्य जात्कूं के लिए यहाँ गोचर प्रेम और रोमांस में ब्रिद्दी लेकर आने वाला है। इस समय अवदी में दम पत्य जात्कूं के भी सामंजर्सी में ब्रिद्दी देखने को मिलेगी। हलाकि स्वास्त के लिहाद से आपको छोटी मोटी परेशानिया नमा भगवते वाचुदेवाई नमा मंत्र का नित्य 108 बार जाप करें। बात करते हैं मिथुन रासिकी। मिथुन रासिके जात्कूं के लिए देवगुरु ब्रस्पति सब्तम भाव और दसम भाव के स्वामी होते हैं। यानि की दो केंद्र भाव के स्वामी। इस गोच गोचर आपके कारी छेत्र के लिहाद से बेहत सुप परिणाम लेकर आने वाला है। इस समय अवधि के दोरान आपको पदोनती मिल सकती हैं। और आपके आई में बृद्धि हो सकती है। आर्थिक लिहाद से भी इस समय अवधि में आप धन संचय करने में सफल नजर आ रह था तो उसमें भी आपको सफलता प्राप्त होगी। कानुनी छेत्रों से जुड़े हुए लोगों के लिए यहां गोचर बेहत सुप परिणाम लेकर आएगा। अगर हम दामपत्ती जीवन की बात करें तो इस समय वधि में मिथुन राशी का दामपत्ती जीवन खुशियो आपके लिए सामानने रहेगा। इस घोचर अवधि को सुप करने के लिए देव गुरु ब्राश्पती के बीजमन्त्रु का नित्य एक्सवाट बार जाप करें। बात करते हैं करकरासी। करकरासी के जातकूं के लिए देव गुरु ब्राश्पती शस्टम भाव और नौम भाव पर रहने वाली है। इस समय अवधि के दौरान आपको संतान पक्ष की ओर से कोई सुप समाचार मिल सकता है। वहीं दामपती जातकूं के जीवन में भी संतान प्राप्ती की कोई सुप सूचना प्राप्त हो सकती है। देव गुरु ब्राश्पती का यहां गोचत आ आपके लिए भागी का सान लेकर आने वाला है। इस समय अवधि में आपके व्यक्तित्तों में भी एक अलग से निखार देखा जाएगा। इसी प्रभावसाली व्यक्तित्तों के दम पर आप समाज में मान सम्मान और पद प्रतिष्टा में बृद्धि कर पाएंगे। इस इस समय अवधि के दौरान आपके बरिष्टी भी आपका भरपूर सहयोग करेंगे। छात्र जात्कूं के लिए यह गोचर बेहत सुप परिणाम लेकर आने वाला है। इस समय अवधि में आपके एकागरता में बृद्धि देखने को मिलेगी। वहीं दामपत्ति गोचर प्रेम में बृद्ध लेकर आने वाला है। इस समय अवधि को सुप करने के लिए ब्रस्पतिवार के दिन पीले वस्त्रू को धारन करें। बात करते हैं सिंग रासी की। सिंग रासी के जात्कूं के लिए देवगुरु ब्रस्पति पंचम भाव और अस्टम भाव और माता और सुप के चतुरत भाव पर रहने वाली है। यहां गोचर स्वास्त समश्याओं पर खर्चूं में बृद्ध लेकर आ सकता है। हलाकि आर्थिक मामनू के लिहाद से यहां गोचर आपके लिए बेहत चांदार रहेगा। इस समय वधि में आप धन शंचय करने मे सपल रहेंगे। देवगुरु ब्रश्पति का यहां गोचर आपका जुकाव आध्यात्म की ओर करने वाला है। वहीं गूल रहस्यूं, गूल विज्ञान या जोतिस से जुड़े हुए लोगों को यहां गोचर बेहत लाप की इस्तिती बनानी जा रहा है। छात्र जात्क माई अवदी के दोरान आप कोई वाहन या भवन खरीच सकते हैं या किसी संपत्ति पर आप निवेश कर सकते हैं। यहां गोचर आपको अचानक से कोई धनलाब करा सकता है। इस गोचर अवदी को और अधिक सुप कर दे के लिए ब्रश्पतिवार के दिन पीली चीजू का दान करें। बात करते हैं कन्यारासी की। कन्यारासी के जात्कूं के लिए देवग्रू ब्रश्पति, चतुर्त भाव और सब्तम भाव के स्वामी होते हैं। यानि की दो केंद्र भाव के स्वामी। इस गोचर काल की अवदी में दामपत्य और साजेदारी के सब्तम भाव पर देवग्रूब रश्पति कोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए देवग्रूब रश्पति की द्रिष्टिया आपके आई भाव, लगन भाव और पराक्रम भाव पर पढ़ने वाली है। आपके लिए बेहत सुब इस्तिति लेकर आया है। वहीं देवग्रूब रश्पति का यहाँ गोचर आपके प्रभावसाली ब्यक्तित्तु में भी ब्रिद्ध लेकर आने वाला है। आप अपके प्रभावसाली ब्यक्तित्तु के दम पर समाज में मान सम्मान पत्प्रतिष् सकता है कारी छेत्र की अगर हम बात करें तो आपके पराक्रम की वज़े से कारी छेत्र में आप बहुत अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे इस गोचर अवदी को छुप करने के लिए देवगुरु ब्रस्पति के बीजमंत्रु का नित्य 108 बार जाप करें बात करते हैं तुल गुरुब रस्पति की द्रिष्टियां आपके कर्म भाव ब्याई भाव और धन कुटंब के दिती भाव पर रहने वाली है यहाँ गोचर आपको स्वास्त से संबंधि समस्याएं दे सकता है इन स्वास्त समस्याओं पर आपका इस समय वदी में जादा धन खर्चों हो सकता कारी चेत्र के लिए हाथ से यहां गोचर आपके लिए बेहत सुब रहेगा हलाकि आपको अपने सत्रूं से भी इस समय वदी में कारी चेत्र पर सावधानी बरतनी है वहां आपको गिरानी की कोशिष कर सकते हैं देव गुरु ब्राश्पति का यह गोचर आपको पैत्रिक संपत्य से लाब दिला सकता है। वहीं आप अपने पराक्रम के दम पर कारी चेत्र पर आप अपना अलग से स्थान बनाने में काम्याब रहेंगे। इस समय अवधि में आपके कारी के सराना आपके बरिष्टू द्वारा की जाएगी। आपके किसी कानूनी मामलू में आपका धन खर्च हो सकता है। हलाकि इन कानूनी मामलू में आपको सफलता जरूर मिलेगी। इस गोचर अवधि को सुप करने के लिए ओम ब्रिम ब्रिष्पतिय नमा मंत्र का नित्य 108 बार जाप करें। बात करते हैं ब्रिष्चिक राशिकी। ब्रिष्चिक राशिके जात्कूं के लिए देवग्रू ब्राश्पति भिती भाव और पंचम भाव के स्वामिय होते हैं। इस गोचर काल की आवधि में संतान, शिक्ष्या और रोमांचि के पंचम भाव पर देवग्रू ब्राश्पति गोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए देव गुरू ब्राश्पति की द्रिष्टी आपके भागी भाव, आई भाव और लगन भाव पर रहने वाली है। दो धनभावूं से देव गुरू ब्राश्पति का संबन्द होने की वज़े से यहाँ गोचर आवदी आपके लिए आर्थिक लियाद से बेहत सुप परिणाम लेकर आई है। इस समयावदी में आपको भागी का भी भरपूर सायोग प्राप्त होगा, जिसके दम पर आप किसी भी कारी पर आसानी से बिज़य प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ गोचर आपके ब्यक्तित्यु में भी निखाल लेकर आने वाला है। आप अपने भ्यक्तित्यु के प्रभाव से समाज में मान सम्मान और प्रतिष्टा प्राप्त कर पाएंगे। इस समयावदी के दौरान आपको पैत्रिक संपत्य से लाप्राप्त हो सकता है। साती चात्र जात्कूं के लिए यहाँ गोचर बेहत्षू परेनाम लेकर आने वाला है। अगर हम दामपत्ती जात्कूं की बात करें, तो दामपत्ती जात्कूं के भी जीवन में प्रेम में बृद्ध लेकर यह गोचर आने वाला है। इस समय अवदी में आपके अपने पिता के साथ अच्छे संबंध रहेंगे, साथ ही आपको अपने पिता की वज़र से कोई लाप्राप्त हो सकता है। इस गोचर आवदी को सुप करने के लिए भगवान विष्णु को ब्रश्पतिवार के दिन पीले फूल अरपित करें। बात करते हैं धनुरासी के लिए देवग्रू ब्रश्पती लगन भाव और चतुरत भाव के स्वामी होते हैं। दो केंद्र भावन के स्वामी। इस गोचर काल की अवदी में माता और सुक के चतुरत भाव पर देवग्रू ब्रश्पती गोचर करने वाले हैं। देवग्रू ब्रश्पती का यहाँ गोचर आपके भौतिक सुक्षादिनों की चीजू में बृद्द लेकर आने वाला है। आप इस समयवदी में कोई वाहन खरीच सकते हैं या कोई नया घर आप खरीच सकते हैं। साथ ही किसी समपत्ती पर भी आप इस समयवदी में निवेश कर सकते हैं। हाला कि आपको देव गृृ ब्रश्पती के इस गोचर में कुछ स्वास्त समच्याओं से भी दोचार होना पड़ सकता है। स्वास्त समश्याओं पर भी आपका कुछ धन खर्च हो चकता है। देव गुरु ब्रश्पति का यहाँ गोचर आपको प्रभावसाली ब्यक्तित्तु देने वाला है। जिसकी वज़े से आपका समाज में मान सम्मान में बिद्धि देखने को मिलेगी। इस गोचर की अवद करने के लिए ब्रश्पतिवार के दिन गरीबु को पीली चीजू का दान करें। बात करते हैं मकर रासी के लिए देव गुरु ब्रश्पति तृती भाव और द्वादस भाव के स्वामिय होते हैं। इस गोचर काल की अवदि में पराक्रम और छोटे भाई-बैनों के तृ ब्रश्पति भाव में देव गुरु ब्रश्पति गोचर करेंगे। यहां पर बैठे हुए देव गुरु ब्रश्पति की दिरिष्टियां आपके दामपत्ति के सब्तम भाव भागी के नौम भाव और आय और लाप के इकादस भाव पर रहने वाली है। देव गुरु ब स्वास्त के प्रती इस समयवदी में थोड़ा सचेत रहना होगा। उन्हें छोटी मोटी बीमारियां इस समयवदी में परेशान कर सकती है। वही देव गुरु ब्रश्पति का यह गोचर आपके लिए भागी का जबरदस्त साल लेकर आने वाला है। इस समयवदी में आप अपने पराकरम और भागी के दम पर किसी भी कारी में आसानी से सपलता अरजित कर पाएंगे। आर्थिक लिहाद से भी यह गोचर आपके आएके स्रोतु में ब्रिद्ध लेकर आने वाला है। आप इस समयवदी में अनेक स्रोतु से धन अरजित करने में सपल नहींगे। वहीं बड़े भाई बैनु के साथ आपके समंद बहुत मधूर दिखाई देंगे। आपको अपने बड़े भाई बैनु से किसी प्रकार के लाप की प्राप्ती हो सकती है। यह समयवदी आपके संचार कौशल में भी ब्रिद्य लेकर आने वाला है। जिसका फाइदा आपको अपने कारी शेत्र पर दिखाई देगा। इस गोचर अवदी को सुप करने के लिए ओम नमा भगवते वासुदेवाई नमा मंत्र का नित्य 108 भार जाप करें। बात करते हैं कुम्ब रासी की। कुम्ब रासी के जात्कों के लिए देवग्रू ब्रस्पति आई भाव यानि इकादस भाव और धन भाव यानि दृती भाव के स्वामिय होते हैं। इस गोचरकाल की आवदी में बाणी और कुटुम्ब के दिती भाव में देवग्रू ब्रस्पति गोचर करेंगे। इस गोचरकाल की आवदी में देवग्रू ब्रस्पति की द्रिष्टिया आपके छटे भाव, अस्टम भाव और दसम भाव पर रहने वाली हैं। इस गोचर काल के आवदी में आपको स्वास्त के प्रति सचीत रहना है क्यूंकि इस समाय आवदी में आपको स्वास्त से संबंदित परेशानियों से दोचार होना पड़ेगा हाला कि देव गुरु ब्रश्पति का दो धन भाउन से संबंद होने की वज़े से आपके आर्थिक पाक्षि को यहाँ गोचर बहुत मजबूत करने वाला है आप अनेक स्रोतू से आय करने के इसांसार उस धन को संचित करने में भी सपल नजर आएंगे कारी छेत्र के लिए हाँ से यहाँ गोचर आपके लिए बेहत सुब रहने वाला है इस समय अवदि में आपको पदोन्नती प्राप्त होगी साथी बेतन बृद्धि के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं देव गुरू ब्रशपति का यहाँ गोचर आपको अचानक से कोई लाप दिला सकता है हो सकता है यहाँ लाप आपके पैत्रिक संपत्ति से हो हलाकि इस गोचर की अवदि में आपको अपते सत्रू से जरूर साथधान रहना है क्योंकि वहाँ आपको नुक्सान पहुचानी की कोईशिस कर सकते हैं इस गोचर आवदि को शुप करने के लिए ब्रशपतिवार के दिन घरीबू में पीली मिठायू का दान करें बात करते हैं आज की अपनी अंतिमरासी मीनरासी मीनरासी के जात्कूं के लिए देवग्रू ब्रशपति दो केंद्र भाव यानि की लगन भाव और दसम भाव कर्म भाव के स्वामी होते हैं इस गोचर काल की अवदि में देवग्रू ब्रशपति आपके लगन भाव पर गोचर करने वाले हैं यानि कि देवग्रूब राशपती का गोचर आफी की राशी में होने जा रहा है। के सब्तम भाव और भाग्या और फिता के नौम भाव पर देवग्रु ब्रस्पति की दिरिष्टी रहेगी इस समयवदी के दौरान समाज में आपके मान सम्मान पत्रतिष्टा में बृद्धि देखी जाएगी यहां गोचर चात्र जात्कूं के लिए भी बेहत सुप परिण लेकर आने वाला है वहीं दामपत्ति जात्कूं के जीवन में भी यहां गोचर बेहत सुप परिणाम लेकर आने वाला है आपके प्रेम में इस समयवदी में बृद्धि देखने को मिलेगी और आपके समंजश्य में भी यहां गोचर बृद्धि लेकर आया है वहीं जो जा बेहत सुप परिणाम लेकर आया है। आप इस समयवदी में अपने ब्यावशाय के बिश्तार के साथ अपने ब्यावशाय से लाब भी प्राप्त कर पाएंगे। मीन राशी के जात्कूं को अपने भागी का प्रबल साथ मिलने वाला है। आप अपने भागी के दम पर किसी भी कारी में आसानी से सफलतार जीत कर पाएंगे। कारी छेत्र के लिए हाद से यहां गोचत आपको पदोन्नती और बेतन ब्रिद्दी देने वाला है। इस आपको अपने पिता से कोई अच्छा लाप्राप्त हो। तो कुल मिलाकर मीन राशी के जात्कूं के लिए यहां गोचर बेहत शुप परिणाम लेकर आने वाला है। इस गोचर अवधी को और अधिक शुप करने के लिए देवग्रू ब्रस्पति के बीजमंत्रू का निती 108 बार जाप करें। तो यहां ता देवग्रूप ब्रस्पति का गोचर जिससे हमारी 12 राश्य प्रभावित होने जा रही है। उमीद करता हूँ यहां जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पने हैं चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जिर्णी हाँ